साथियों, राष्ट निर्माताओं और राष्ट रक्षकों की इस धर्ती से मैं आज देश के उन सभी वीर युद्धाओं को भी सद्धांजली दे रहा हूँ जिनका आठ दिसंबर को हेलिकॉप्र हाथ से में निधन हो गया भारत के पहले चीफ अब डिफेंस स्टाप जंदल विपिन रावज जी का जाना हर भारत प्रेमी के लिए हर राष्ट भक्त के लिए बहुत बड़ी ख्षती है जंदल विपिन रावज जी जितने जाबाद थे देश की सेनाओं को आत्मन निर्भर बनाने के लिए जितनी मेहनत करते थे पूरा बेश उसका साक्षी रहा है एक सैनिक सिर्फ उसी समय तक सैनिक नहीं रहता जितने दिन वो सेना में रहता है उसका पूरा जीवन एक योद्धा की तरह होता है अनुशासन देश की आन बान शान के लिए वो हर पल समर्पित होता है गीता में कहां गया है नैनम छिद्लन्ती सस्त्राणी नैनम दहती पाव कह ना सस्त्र उसे चिन्न बिन्न कर सकते हैं ना अगनी उसे जला सकती है जन्रल बिपिन रावत आने वाले दिनों में अपने भारत को नए संकल्पों के सार्ट वे जहां होंगे वहां से भारत को आगे बढ़ते हुए देखेंगे देश की सिमाओं की सुरक्षा बढ़ाने का काम बॉर्डर इंफ्रास्रेक्टर को मजबूत करने का काम देश की सेनाओं को आत्म निर्भर बनाने का भियान तीनों सेनाओं में तालमेल सद्रुड करने का भियान ऐसे अनेक काम तेजी से आगे बढ़ता रहेगा